तो दोस्तों, आज की video काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो लोग सोच रहे हैं अपने घर की construction करवाने की, उनके लिए काफ़ी हेल्प होगी, क्योंकि 2021 में रेट काफ़ी चेंजेस हुए हैं। तो इस video में आपको कंप्लीट construction cost पता चलने वाला है। आपको पूरा video देखना पड़ेगा, तभी आपको समझ में आएगा कि कितना सीमेंट लगेगा, कितना सैंड लगेगा, कितना एग्रीगेट, कितना ब्रिक्स लगेंगे, लेबर कॉस्ट टोटल इस video में बताने वाला हूँ। तो पूरा ध्यान से आपको video को देखना है। तो हमने यहाँ जो एग्जांपल लिया है वो हज़ार square feet का घर है, टू बी एच के है और सिंगल स्टोरी है। अगर आपका हज़ार square feet हो, दो हज़ार हो, तीन हज़ार हो, पाँच हज़ार हो, जितना भी हो, आप इस मेथड से ईज़िली निकाल पाएंगे कि आपका टोटल कॉस्ट कितना लगेगा, टोटल सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट कितना लगेगा, आप आराम से निकाल सकेंगे। जो भी इसमें कॉस्ट बताया गया है वो सिर्फ सिंगल स्टोरी के लिए बताया गया है। तो हमने यहाँ घर को तीन भाग में क्लासीफाई किया है, क्लास ए, क्लास बी और क्लास सी। तो क्लास ए में बंगलो टाइप के घर आते हैं। आपने देखे होंगे बंगलो टाइप के घर, जिसमें काफ़ी काफ़ी महंगे महंगे टाइल्स लगे होते हैं, मार्बल लगे होते हैं, इटालियन मार्बल भी लगे होते हैं, ग्रेनाइट वगैरह काफ़ी महंगे आते हैं। जो फिनिशिंग आइटम है वो काफ़ी महंगे होते हैं। ये हमारा हाई स्टैंडर्ड का घर होता है। इसमें जो मटेरियल का क्वालिटी होता है वो वो काफ़ी अच्छे क्वालिटी का मटेरियल होता है। क्लास बी में जो घर आते हैं, मैक्सिमम क्लास बी के ही घर बनते हैं, जिसमें स्टैंडर्ड क्वालिटी का मटेरियल यूज करते हैं। जो मीडियम रेट में आते हैं, टाइल्स, मार्बल, ग्रेनाइट, वो इसमें यूज होते हैं। और क्लास सी में बहुत ही सिंपल घर आते हैं, जिसका एलिवेशन कोई ख़ास नहीं होता है, थर्ड क्वालिटी का हम बोल सकते हैं। इसमें मटेरियल का जो क्वालिटी होता है वो थर्ड क्वालिटी का ही होता है। इस टाइप के घर में टाइल्स मार्बल नहीं लगे होते हैं, नॉर्मल हमारा घर होता है। ये जो आप रेट देख रहे हैं, ये रेट 2021 का है। यही रेट 2021 से पहले अगर 19 और 20 में आप देखेंगे तो ये रेट थोड़ा सा कम था। ये पर square feet का रेट है। तो क्लास ए के लिए जो रेट है वो 1200 से 1900 square feet है, क्लास बी के लिए 900 से 1200 और क्लास सी के लिए 800 से 900 रुपये square feet है। तो हमारा क्लास बी का घर है, 1000 square feet है, मल्टीप्लाई करेंगे रेट से, क्लास बी के लिए 900 से 1200 है, तो हम 1100 रुपये ले लेते हैं। तो हमारा टोटल जो कॉस्ट आ रहा है वो 11 लाख रुपए आ रहा है। आगे हम देखेंगे कि इतना कॉस्ट कैसे आया। तो अब हम देखेंगे कि मटेरियल कितना लगेगा। तो हमारा जो सीमेंट लगेगा वो 450 बैग लगेगा। ये सब कहाँ से आया? सीमेंट इतना लगेगा, सैंड इतना लगेगा, स्टील इतना लगेगा, इसे मैं आगे समझाऊंगा। अभी पहले ये देख लेते हैं। सीमेंट हमारा 450 बैग लगेगा, तो हमने सीमेंट के लिए 350 रुपये लिया हुआ है। ये मिनिमम रेट है, आप मैक्सिमम और ऊपर जा सकते हैं। तो हमारा टोटल सीमेंट का खर्चा आ रहा है एक लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ। स्टील जो हमारा लगेगा 2.5 मैट्रिक टन लगेगा। तो अगर मार्केट का रेट का बात करें अगर टाटा स्टील आप यूज करें या जिंदल का उनचास रुपये पर केजी लेते हैं तो हमारा एक लाख बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये स्टील का खर्चा आ रहा है। सैंड हमारा आ रहा है दो हज़ार क्यूबिक फीट, पचास क्यूबिक फीट अभी चल रहा है, यही पहले पैंतीस, तीस पैंतीस था, अभी रेट अभी रेट इसका बढ़ा हुआ है, तो एक लाख रुपए हमारा सैंड में खर्चा होने वाला है। एग्रीगेट पंद्रह सौ क्यूबिक फीट लगेगा, पर क्यूबिक फीट का रेट बीस है, तो टोटल हमारा तीस हज़ार रुपये एग्रीगेट में लगेगा। तो ब्रिक हमारा बीस हज़ार लगेगा, ये फर्स्ट क्लास का ही ब्रिक है, आठ रुपये पर पीस, तो हमारा एक लाख साठ हज़ार ब्रिक पे खर्चा आएगा। तो अगर लेबर रेट का बात करें तो ये पूरे कंस्ट्रक्शन का ट्वेंटी से थर्टी परसेंट रेट रेट होता है। अभी जो इसका मार्केट में रेट चल रहा है वो एक सौ अस्सी से दो सौ तीस रुपये चल रहा है, तो हमने एक सौ अस्सी लिया है। तो हज़ार square feet का हमारा घर है तो हमारा एक लाख अस्सी हज़ार लेबर कॉस्ट लगेगा। वेट्रीफाइड टाइल्स जो हमारा लगेगा वो पूरे एरिया का सिक्सटी परसेंट लगेगा। तो हमारा हज़ार square feet का एरिया है तो सिक्सटी परसेंट छः सौ square feet है। तो हमारा जो रेट अभी चल रहा है वो पैंतीस से चालीस रुपये चल रहा है, तो चालीस रुपये लेते हैं, तो छः सौ इंटू चालीस तो चौबीस हज़ार हमारा वेट्रीफाइड टाइल्स लगेगा। तो हमारा सेरेमिक टाइल्स जो आता है वो वेट्रीफाइड टाइल्स का हाफ आता है, ये थंब रूल के हिसाब से है। तो हमारा वेट्रीफाइड टाइल्स का सिक्सटी परसेंट छः सौ square feet इसका आया है, तो हमारा हाफ इसका तीन सौ square feet लगेगा। और अभी जो मार्केट में इसका रेट चल रहा है वो बीस रुपये square feet चल रहा है, तो हमारा टोटल सेरेमिक टाइल्स में छः हज़ार लगेगा। तो ग्रेनाइट जो हमारा लगता है वो पूरे एरिया का तीन परसेंट लगता है, ये हमारा सिर्फ किचन में लगता है। तो अच्छा ग्रेनाइट आपको एक सौ चालीस रुपये square feet में मिल जाएगा। तो एक सौ चालीस इंटू थर्टी बराबर बयालीस सौ रुपये हमारा ग्रेनाइट में लगेगा। कोटा स्टोन का अगर हम बात करें तो टोटल एरिया का थर्टी परसेंट है होता है। कोटा स्टोन तो हमारा बाहर लगने वाला है, तो पैंतीस रुपये square feet है इसका, तो पैंतीस इंटू तीन सौ इक्वल टू दस हज़ार पाँच सौ। कोटा स्टोन में हमारा दस हज़ार पाँच सौ रुपये लगेगा। तो अगर हम डोर फ्रेम का बात करें तो ये डिपेंड करता है नंबर ऑफ डोर्स में। तो प्लान देख लेते हैं, ये प्लान मतलब ये एग्जांपल है। तो हमारा यहाँ दरवाज़ा एक दो तीन चार पाँच, थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा लेके चलेंगे, हम सात ले लेते हैं, तो इंटू सेवन, ये दो हज़ार जो हमारा है ये वुडन फ्रेम के लिए है। तो डोर के अंदर जो प्लाई लगाएंगे उसके लिए तीन हज़ार पर यूनिट रेट है, तो टोटल हमारा सेवन है, तो इक्कीस हज़ार रुपये हमारा डोर में लगेगा। मतलब कि फ्रेम और डोर को मिला के दरवाज़ा में पाँच हज़ार मेरा लगेगा। तो अगर पेंटिंग और पुट्टी का बात करें तो हमारा पंद्रह रुपया square feet अभी चल रहा है। तो थंब रूल बोलता है कि जितना भी हमारा एरिया है उसका पाँच गुना हमारा टोटल एरिया आता है पेंटिंग और पुट्टी के लिए। तो हमारा फाइव इंटू एक हज़ार जो हमारे square feet है, तो टोटल हमारा पाँच हज़ार आ गया square feet इंटू पंद्रह, तो हमारा पचहत्तर हज़ार वह पेंटिंग और पुट्टी में लगेगा। तो प्लम्बिंग में हमारा खर्चा आएगा पैंतीस हज़ार। हज़ार square feet के लिए लगभग अप्रोक्सीमेट पैंतीस हज़ार का खर्चा प्लम्बिंग में लगता है। इलेक्ट्रिकल वर्क के लिए लगभग पचपन हज़ार का खर्चा आएगा हज़ार square feet के लिए। और विंडो के लिए अट्ठाईस हज़ार, वाटर टैंक के लिए पाँच हज़ार और, और एक्स्ट्रा आइटम के लिए लगभग बहत्तर हज़ार का खर्चा आएगा। तो ये हमारा ग्यारह लाख का एक अच्छा घर क्लास बी का बनेगा। तो अब हम बात करेंगे थंब रूल के बारे में। तो ये जो आप देख रहे हैं, सीमेंट के लिए पॉइंट फोर फाइव, सैंड के लिए टू, एग्रीगेट के लिए वन पॉइंट फाइव, स्टील के लिए टू पॉइंट फाइव, ब्रिक के लिए टू, ये हमारा थंब रूल है। तो आपका जितना भी square feet का घर हो, बस आपको इसे मल्टीप्लाई करना है। जैसे हमें सीमेंट निकालना है तो point four five into one thousand, हमने जो कॉस्ट निकाला वो एक हज़ार square feet के लिए निकाला, तो इसलिए मल्टीप्लाई एक हज़ार किए तो हम तो हमारा चार सौ पचास ब्रिक्स आ रहा है। सैंड के लिए टू से मल्टीप्लाई करेंगे, दो हज़ार क्यूबिक फीट आ रहा है। एग्रीगेट के लिए वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारा थंब रूल बोलता है। स्टील के लिए टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और ब्रिक के लिए ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे। और आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और भी video के लिए, और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो ऐसे कैलकुलेट करते हैं हम एक घर का कॉस्ट निकालने के लिए। ये रफ एस्टिमेट होता है, इससे आपको आइडिया लगता है कि अप्रोक्स कितना खर्चा जाने वाला है इस घर को बनाने के लिए। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा, और फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं।